तो अगर आपने भी tvs credit app से लोन लेकर मोबाइल फाइनेंस करवाया तो इसकी कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी। अगर आपने भी किसी भी दुकान से मोबाइल परचेज किया और आपने इस ऐप के अंदर देखा कि आपको केवल आठ किस्त देनी थी, दुकान पर आपसे बोला गया कि आपको आठ किस्त पे करनी है, लेकिन जब आप इस ऐप में देख रहे हो तो आपको इस ऐप के अंदर दस किस्त शो हो रही है, तो इसकी कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी। आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपको आठ ही ईएमआई आपको जमा करानी होगी, कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप सबसे पहले आपको करना क्या है, इस तरीके से प्ले स्टोर आपको ओपन कर लेना। यहाँ पर इस तरीके से प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में सर्च बार में यहाँ पर आपको लिख देना टीवीएस लोन। जैसे आप लिखोगे टीवीएस लोन तो यहाँ पर ये ऐप आपको देखने को मिल जाएगा, tvs credit saathi के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको आपको लॉगिन कर लेना, यहाँ पर इंस्टॉल कर लेना। जैसे मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा, ओपन कर लेता हूँ, आपको भी ओपन कर लेना। अब जैसे आप ओपन करोगे इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। पहले जो आपके मोबाइल नंबर है, जिस भी मोबाइल नंबर से आपने लोन लिया, आपने मोबाइल लिया, उस मोबाइल नंबर से आपको लॉगिन कर लेना, आपकी आईडी इस तरीके से लॉगिन हो जाएगी। और यहाँ पर आपका ऊपर आपका नाम आ जाएगा, welcome, इस तरीके से आपका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा। या आपके लोन नंबर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन अब यहाँ पर आप देखते हो इसमें आपको ईएमआई यहाँ पर जीरो ओब्लिक दस यहाँ पर शो हो रहा। तो यहाँ पर जो आप सोच रहे होंगे कि आपको यहाँ पर दुकान पे आठ किस्त देने के लिए बोला था, आठ ईएमआई आपको जमा करवानी, लेकिन यहाँ पर तो दस आपको शो हो रही। तो इसका क्या सॉल्यूशन, आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको आठ ही किस्त आपको देनी है। तो उसके लिए आपको करना क्या, आप चाहे तो यहाँ पर लोन डिटेल इस पर आपको क्लिक कर देना और चाहे आप होम पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर जैसे आप होम पर क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको शो हो जाएगा, या आप इस तरीके से ये लोन डिटेल इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप लोन डिटेल इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से इंटरफेस यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ पर जो आपका पेमेंट है टोटल यहाँ पर लोन अमाउंट इस तरीके से ये टोटल लोन अमाउंट आपका पैसा आपको देखने को मिलेगा। जो आपका लोन यहाँ पर अमाउंट में आया था, यहाँ पर आप देख सकते हो इतना लोन आपको मिला था, ये लोन आपको वापस देना। यहाँ पर आपको जो दस किस्त यहाँ पर दस महीने तक आपको किस्त देनी है, यहाँ पर आप देख सकते हो ईएमआई आपको देनी है, लेकिन आपको तो आठ ही महीने की ईएमआई देनी है। ये दुकान वाले ने आपसे बोला था और आपको भी पता कि मेरी आठ ही ईएमआई, लेकिन इसमें दस सौ हो रही है इस तरीके से।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो ईएमआई लास्ट मंथ, यहाँ पर जो आपकी ईएमआई उसका पैसा आपको इतना यहाँ पर ईएमआई आपको देना। तो इस हिसाब से तो आपका पैसा यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा। तो आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपको आठ ईएमआई, आपकी आठ ईएमआई आपको जमा करानी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके लिए आपको करना क्या, यहाँ पर इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो ईएमआई इन्फो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा, इस पर आपको क्लिक कर देना। अब इस पर आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको इस तरीके से इंटरफेस आपको शो हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, आप देख सकते हो फर्स्ट ईएमआई डेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। फर्स्ट ईएमआई डेट यहाँ पर आपको देखने को मिले कि आपको पहली ईएमआई आपको कब जमा करवानी है, यहाँ पर ये डेट आपको देखने को मिल जाएगी। और दूसरी यहाँ पर लास्ट ईएमआई डेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी कि आपकी कब यहाँ पर लास्ट किस्त, आपकी किस्त लास्ट फाइनल किस्त जमा कब होगी, यहाँ पर ये डेट आपको शो हो जाएगी। तो यहाँ से आप पता लगा सकते हो, यहाँ से आप जोड़ सकते हो, या आप देख सकते हो अप्रैल से नवंबर तक यहाँ पर ये आठ मंथ यहाँ पर हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप पता कर सकते हो कि आपकी किस्त यहाँ पर लास्ट ईएमआई आपकी कब हो। तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपको आठ ईएमआई देनी है, यहाँ से आपको पता चल जाएगा इस तरीके से। तो आपको आठ ईएमआई आपको देनी है। तो आपको यहाँ पर फर्स्ट ईएमआई और लास्ट ईएमआई का आपको इस तरीके से मंथ आपको चेक कर लेना। दूसरा यहाँ पर आप जैसे बैक आप आपका जाना और यहाँ पर ये लोन डिटेल यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर आपको ये पता चल जाएगा, आप देख सकते हो इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से पता चल जाएगा। यहाँ पर एडवांस ईएमआई कॉस्ट ये आप देख सकते हो, इसमें लिखा हुआ मिलेगा आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो दो, तो यहाँ पर ये दो आपकी एडवांस ईएमआई ये जमा हो चुकी है पहले ही। तो यहाँ पर ये दस में से दो ईएमआई यहाँ पर जमा हो चुकी है, ये अपडेट हो जाएगी बाद में आपको। तो जैसे मैंने आपको बताया आपकी आठ ईएमआई जुड़ेगी, आपको फर्स्ट और लास्ट लास्ट ईएमआई आपको चेक कर लेना। तो इस तरीके से यहाँ पर भी आप देख सकते हो आपकी जो दो किस्तें यहाँ पर आपको पे पहले यहाँ पर जमा हो चुकी है आपकी ईएमआई। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इस ऐप के माध्यम से आप आसानी से पता कर सकते हो। आपका कन्फ्यूज़न यहाँ पर पूरा दूर हो गया होगा। यहाँ पर कम ज़्यादा हो सकता है, जैसे आपकी आठ ईएमआई यहाँ पर शो रही है और आपको छः किस्त देनी है, तो इस तरीके से आप यहाँ से चेक कर सकते हो। अलग अलग सभी के लिए, किसी के यहाँ पर बारह किस्त है, किसी की आठ है, तो यहाँ पर इस तरीके से आप अपनी ईएमआई चेक कर सकते हो और अपना कन्फ्यूज़न दूर कर सकते हो। तो ये कंप्लीट जानकारी मैंने आपको बता दी। अगर आपने भी tvs credit से लोन लिया तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।